बहुत बहुत शुक्रे आप सभी का जॉइन करने के लिए मैं आसिफ रशीद आपके साथ आज मुलाजमीन के लिए अच्छी ख़बर आपको सुनाते हैं थोड़े-थोड़े करके लेकिन वो कहते हैं तोड़ा-थोड़ा मिलकर बहुत हो जाता है hope so इसी तरीके से थोड़े थोड़े करके सारे लोग permanent हो जाए आर्जी मुलाजमी जितने भी हैं daily wagers हैं आज के वक्त में जो दिन की उजरत लेकर काम मुख्तलिफ departments में करते हैं वो permanent हो जाए सरकारी order की तरफ पहले चलते हैं लेकिन एक ही खिते के लिए है थोड़े सी इसके लिए माजरत क्योंकि ये सरकार की गलती है तो जो चीजें हुई हैं वो में जरा बताओ 206 PDD Power Development Department यानि PDD के अंदर महक्मा बिजली के अंदर काम करने वाले 206 आर्जि मुलाजमीन को मुस्तकिल करने के लिए orders जारी कर दिये गए है 206 PDD Daily Wages Employees जो के आज के बाद permanent हो जाएंगे इनके लिए कुछ शरायट हैं वो मैं बताओंगा आपको याद होगा कि जब से Department के Unbundling हुई है काम का आज बहुत मुश्किल हो गया है परिशानियां खुद Department को आई है कई तरह के मसाइल सामने रहे हैं और बहुत सारी पोस्टें खाली थी उनको फिल करने में भी मुश्किलात इसलिए आई क्योंकि हजारों लोग है आज के वक्त में लेकिन इनके लिए क्या कहा गया है कि 206 मुलाजमीन में शरायत यह है कि हर मुलाजम की लगातार बिना किसी ब्रेक के बिना किसी वक्तवे के साथ साल सर्विसिस होनी चाहिए साथ साल मुसलसल इन्होंने खिदमात अंजाम दी है साथ साल लगातार सेवाएं दी हैं तो वो ये मुलाजिम है जो साथ साल बिना किसी break के नौकरी करते ने उनको permanent इस बार किया जाएगा धरसल हुआ क्या है कि Divisional Level Departmental Promotion Committee ने कुछ rules बनाये थे जिसके हिसाब से meeting हुई, मुशावरत की गई उसने Department के सामने सिफारिश की Recommendations की कि आप जमो इनकश्मीर PDD Subordinate Services Recruitment Rules 1981 जिसके तहत SRO 381 PDD 1981 की इस Act का हवाला देते हुए कहा गया कि जितनी भी खाली पोस्टें उनको फौरी तोर पर फिल किया जाए, इन खाली पोस्टों में 17 लोग जूनियर असिस्टेंट की पोस्टों पर काम करेंगे बलकि यानि पर्मनेंट होंगे लेकिन 17 पोस्टें जो जूनियर असिस्टेंट की खाली हैं वहाँ पर काम करेंगे और 189, 189 कुछ लोग इसे 190 के करीब भी बानते हैं 189 जो ऑफिशल है जो दरजह चाहरूं क्लास फूर्थ की ओहदूं पर इन पोस्ट पर डिपार्टमेंट में काम करेंगे जो खाली पोस्टें इस वक्त हैं तो कुल मिलाकर ये 206 पोस्टें बनती हैं यहाँ पर 206 लोगों को पक्का किया जाने के ओर्डर जारी कर दिये गया है मीटिंग डिविजनल नेवल डिपीसी जो है डिपार्टमेंटल प्रोमोशन कमिटी उसकी मीटिंग 9 तारीक को फरवरी के महीने में 2021 में होई थी और उसके बाद मैनेजिंग डिरेक्टर को कन्वे किया गया जम्मो पावर डिवल्पमेंट कोर्पेशन लिमिटेड को भी बताया गया और 6 जून 2022 और 6 जून को एक और इस पर मुशावरत हुई और 8 जून 2022 को ओर्डर सामने आ गया था जो आप जाकर चीजें क्लियर कर दी गई है कि वाइड इक ओर्डर नंबर है 10-1-457-58 इस ओर्डर के तहर्ट 206 लोगों के लिए खुशकबरी है जम्मो के अंदर ये कब हुआ है जब PDL या RLD या TDL जो मुलाजमीन थे वो एतिजाज कर रहे थे कि पर्मनेट किया जाए और डिपार्टमेंट जब से अनबंडल हुआ है जब से मर्ज की गई चीज़ें तो उनके लिए परिशानिया है कॉर्पेशन के हवाले सब कुछ कर दिया प्राइविटाइजिशन हुई है तो आपने बिजली तो बेज दी बिजली बनाने वाले जो एकुइपमेंट से वो बेज दिये वसाइल थे वो बेज दिये लेकिन मुलाजमीन का क्या सवाल बड़ा था हज़ारों मुलाजमीन जो आज के वक्त में इंतजार कर रहे है बिजली महक में के अंदर कि वो पर्मनेंट होंगे लेकिन बदकिसमत ही ये कि सरकार इन्हें सिरफ आश्वासन के लावा कुछ भी नहीं दे पाई है 206 मुलाजमीन ऐसे हैं जो के 21 दिनों के दौरान डिपार्टमेंट को कहा गया है जो तमाम कॉर्परेशन्स हैं दफातिर हैं, सर्कल्स हैं, ड्वीजन हैं ने कहा गया कि 21 दिनों के अंदर ओर्डर निकालो अगर 21 दिन से एक घंटा भी लेट हुआ तो ओर्डर वापिस लिया जाएगा मुस्तकिल के ओर्डर के लिए किसी तरह की कोई फिर प्लानिंग नहीं होगी ये आप 21 दिनों के अंदर कंप्लीट करेंगे दूसरी का गई है कि अगर 21 दिनों में प्रोसेस कंप्लीट नहीं होता है तो बिना किसी नोटिस के हायर अथॉर्टीज एक और ओर जारी करेंगी पहले वाले ओर्डर को मनसूख कर देंगी खत्म कर देंगी और रेगुलाइजेशन फिर नहीं हो पाईगी 2019 के बाद से ही कुछ मुलाजिम है डिपार्टमेंट के अंदर पोस्ट होने के बावजूद भी पर्मानेट नहीं हो पाई और बहुत सारे लोग हजारों ऐसे हैं जो कई सालों से काम कर रहा है अब क्या कहा गया है कि 21 दिनों के अंदर प्रोसेस कंप्लीट करना है तो उससे पहले जिन लोगों को जोईन करवाना है ये 206 लोग जो हैं एक तो 7 साल मैंने पहले ही बताया 7 साल कमसकम नौकरी करना ज़रूरी बिना किसी ब्रेक के अगर उनने ऐसा किया है तो वही पर्मानेंट हो पाएंगे दूसरा Academic Qualification Certificate यानि कितने वो पड़े हैं वो Certificate उनसे मांगी गई है Date of Birth Certificate मांगी गई है इसके इलावा PRC और Domicile Certificate या Relevant Category SD, SC, General या फिर OBC और बाकी कोई Category Reserved में आता है तो वो Certificate अगर किसी के पास है वो जमा कराने के लिए कहा गया है अब इस Order के मताबिक 206 लोग ये सिरफ जम्मू सुबे के अंदर जब से Department Unbundle हुआ है परिशानी का सामना कर रहे है 206 लोग इनमें से 17 Junior Assistant की पोस्टों पर 189 डेपार्टमेंट में Class 4 की पोस्टों पर काम करेंगे मगर हुआ क्या है ये 206 लोग तो Permanent है Department के अंदर ही हमारे Sources मौझूद है कि अगले कुछ दिनों के दौरान एक और Order आने वाला है Department एक और हुकम नामा साधिर करेगा जिसमें कश्मीर सुबे के 300 आरजी मुलाजमीन को पका किया जाएगा ये Official Confirmation होना बाकी है लेकिन Official जो सूतर हमारे है हमारे Sources हैं Department के अंदर वो बताते हैं कि ऐसे मुलाजमीन जिनके 300 के आसपास तादाद है आने वाले कुछ दिनों में एक और Order जारी किया जाएगा और 300 Daily Wages कश्मीर सुबे के अंदर बहुत जल जिनकी DPC जो Promotional activities हैं और Departmental Level जो Promotional Promotional Committee है Divisional Promotional Committee है उसकी जो सिफारिशात हैं और कभाई दो जवाबित को सामने रखते हुए जिन लोगोंने साथ साथ साल लगातार मुलाजमत की है और यही जो Formalities है, Qualification certificate, Data of Work PRC, Domicile certificate, Relevant category कोई certificate है तो इन 300 लोगों को कश्मीर सुबे के अंदर भी पका किया जाएगा यह आपको यहां बताना जरूरी है 11,000 Delivagers हैं, पूरे जमुकश्मीर के अंदर जो सरकार की जानिब से Order कर दिया गया है, लेकिन खाली पोस्टों पर इन्हें पकी बुन्यादों पर मुस्तफिल बुन्यादों पर लगाया जाएगा जब सरकार की तरफ से का गया था कि 12,000 मुलाजमीन को पका कर दिया जाएगा इनमें 2019 से बहुत सारी पोस्टें खाली है वो प्रोसेस अभी complete नहीं हो पाया था लेकिन यह Order जो है, 206 लोग है तो होब सो कि कश्मीर सुबे के जो 300 के आसपास मुलाजम है इसके इलावा भी आगड़े और जाएं लेकिन यह सरकारी Order जो है डिपार्टमेंट की वेबसाइट पर भी मौजूद है, वहाँ पर भी लोग जा सकते है वहाँ पर भी आप धून सकते है यह आप जो तारी के मैंने बता दी कब मीटिंग हुई, कब रिकमेंट किया गया सारी चीज़ें के लिए हो जाएंगी बराल 206 आरजी मुलाजमीं के लिए अच्छी खबर है और ला करे के सब के लिए अच्छी हो जो जो आरजी है क्योंकि डिपार्टमेंट्स को इन लोगों ने चलाने में बड़ा रोल किया है बहुत बहुत शुक्री आप सबी का आपकी राय मेरे लिए बहुत जरूरी है हम सब के लिए जरूरी है बताईएगा अपने कॉमेंट्स के थूँ